दिल्ली सरकान ने सोमवार को सुप्रीम कोट में कहा कि वो रिजिनल रैपिड ट्रांसिट सिस्टम प्रोजेक्ट के लिए फंड देने में सक्षम नहीं है इस जवाब से असंतुष सुप्रीम कोट ने दिल्ली सरकार से पूछा है कि हमें दो हफ़ते की भितर बताए कि आपने पिछले तीन साल में विग्यापनों पर कितना खर्च किया है दिल्ली सरकार ने कहा कि उनके पास फंड की कमी है और ऐसे में वो आरा टीस प्रोजेक्ट कंस्ट्रक्शन के लिए पैसे नहीं दे सकते हैं जस्टिस एस के कॉल और जस्टिस सुधान्चु दुलिया की बैच ने दिल्ली सरकार से कहा कि दो हफ़ते में एक एफिड़ेफिट फाइल करिए इसमें पिछले तीन फाइनशल एर के दोरान एड़टाइसमेंट पर किये गए खर्च की डिटेल होनी चाहिए बैच ने कहा आप चाहते हैं कि हम यह देखें कि आप किस फंड का स्तमाल कहा किया है विग्यापन के लिए रखा गया हर फंड इस प्रोजेक्ट में लगाया जाना चाहिए कि आप इस तरह का आदिश चाहते हैं आप ही इसा करने को कह रहे हैं ये राश्टी महत वाला प्रोजेक्ट है आप डिटेल्स फाइल्स कीजिए आरेटी इस प्रोजेक्ट के जरी दिल्ली को राजिस्तान और हर्याना से जोड़ा जाना है इसके तहद हाइस्पीट कंपीटर बेस्ट रेलवेज सर्वीस दी जाएगी रैपिट इजनल ट्रांजिस सिस्टम के जरी नॉन बिक टाइम में मॉल डुलाई की योजना है रैपिट रेल एक्सवस्ती किलोमेटर प्रती घंटा की रफतार से चलेगी जब रेल में भीड कम रहेगी तब उसे कारगो पहुचाने में यूज किया जाएगा इसी के साथ बने रहे राजनामा टीवी पे हन्नेवाद